coprime number वो होते हैं सेट ऑफ इंटीजर्स। ये कोई अकेला नंबर को प्राइम नहीं हो सकता है। अगर कोई एग्जाम में बोलते हैं क्या फोर को prime number है, तो बिल्कुल नहीं यार। हमें अगर को प्राइम का मतलब जानना है तो हमें कम से कम दो नंबर चाहिए, कम से कम दो नंबर। तो फोर कभी को प्राइम नहीं हो सकता। एक अकेला नंबर जैसे सिक्स हो गया, एट, अकेले अकेले देंगे तो को प्राइम नहीं होते हैं। तो ये होते हैं set of integers which have only one as their common factor, है ना। एग्जाम्पल दूंगा तो आप समझ जाएंगे एकदम आराम से, ठीक है। ऐसे three and seventeen, three and चलो सेवन मानते हैं, थ्री एंड सेवन, तो थ्री को मैं ऐसे लिख सकता हूँ थ्री इंटू वन और सेवन को सेवन इंटू वन, या फिर इसको ऐसे ही बोल सकते हैं that is, that is their highest common factor, their H C F. और अगर आपको एलसीएम और एचसीएफ भी नहीं पता है तो ये जो वीडियो का फोटो डिस्प्ले हो रहा है वो आप देख सकते हैं, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो देयर एचसीएफ, तो मैं बता देता हूँ एचसीएफ का फुल फॉर्म है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। और फैक्टर का मतलब ये होता है, देखो फैक्टर का मतलब क्या है, ऐसे फोर डिवाइडेड बाई टू, तो जब मैं इसको डिवाइड करूंगा तो मैं, क्या आएगा, तो जैसे फोर टू से टू, टू ज़ा फोर, तो लास्ट में जीरो। अगर ऐसा कोई नंबर है जैसे टू फोर का फैक्टर है, क्योंकि जब मैं फोर को टू से डिवाइड करता हूं तो मेरे पास रिमाइंडर जीरो बचता है, मतलब टू जो है टू फोर का फैक्टर है। तो यही यहाँ पे बात हो रही है, set of integers which have only one as their common factor या फिर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्री और सेवन ऐसे सेट्स ऑफ नंबर है जो कि को prime number है, क्योंकि जब मैं इसमें से कॉमन ढूंढता हूं तो मुझे सिर्फ वन ही दिखता है एज देयर एचसीएफ और कॉमन फैक्टर या फिर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। इनका एचसीएफ क्या है, वन, इन दोनों नंबर का एचसीएफ वन है, थ्री और सेवन का, मतलब, मतलब थ्री और सेवन को prime number है, थ्री और सेवन को prime number है, ठीक है, आप समझ गए होंगे। और एक एग्जांपल दूं, एग्जांपल के लिए आप मान सकते हैं eighteen and twenty five, eighteen and twenty five, क्योंकि जब मैं एटीन को लिख सकता हूँ क्या, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, है ना, या फिर ट्वेंटी फाइव को फाइव फाइव ज़ा, चाहे तो इंटू वन लगा सकते हैं, इसमें भी इंटू वन, है ना, क्योंकि वन सबसे मल्टीप्लाई हो सकता है, वन सबका फैक्टर है, ठीक है। तो आप, आप यहाँ भी देखेंगे कि सिर्फ वन ही ऐसा नंबर है जो कि इन दोनों में कॉमन है, एटीन और ट्वेंटी फाइव में सिर्फ वन ही इनका एक कॉमन फैक्टर है, मतलब इनका एच सी एफ एटीन और ट्वेंटी फाइव का एच सी एफ भी वन है, इसका मतलब एटीन और ट्वेंटी फाइव भी एक को prime number है। तो आप को प्राइम का मतलब समझ गए।